नमस्कार दोस्तों आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि धन एप और कोटक सेक्यूरिटीज दोनों ही एप्लिकेशन का इस्तिमाल करने पर हमें सबसे कम चार्ज किस एप्लिकेशन में देना पड़ता है तो मेरी आप से रिक्वेस्ट दोनों ही एप्लिकेशन कब लॉंच हुई थी तो आप देख सकते हैं जो धन एप्लिकेशन है इसकी शुरुआत 2021 में हुई थी अगर हम कोटक सेक्यूरिटीज की बात करें तो इसकी शुरुआत 1994 में हुई थी तो आप देख सकते हैं कोटक सेक्यूरिटीज की शुरुआत थोड़ा पहले हो गई थी धने application के मुकाबले अब हम बात करते हैं दोनों ये application के number of downloads कितने हैं Google Play Store पर तो आप देख सकते हैं धने application को Google Play Store पर 10 लाग से भी जादा लोगों ने download करके रखा हुआ है अगर हम कोटक securities की बात करें तो इसको भी 10 लाग से जादा लोगों ने download करके रखा हुआ है तो number of downloads के मामले में दोनों application के बिल्कुल same to same number of downloads यहाँ पर हो रखे हैं अब हम बात करते हैं account opening charges के बारे में तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आप धने application में अपना account open करवाते हैं तो यहाँ पर आपको एक भी रुपया account opening charge के रूप में नहीं देना पड़ेगा अब हम बात करते हैं कोटक securities के बारे में तो यहाँ पर आपको दो option दिये जाते हैं account open करवाने के लिए यानि कि इसके अंदर आप दो plan की मदद से अपना account open करवा सकते हैं पहले plan का नाम है trade free plan इस plan के अंदर अगर आप अपना account open करवाते हैं तो आपको 90 रुप आपको 299 रुपे प्लस GST देना पड़ेगा जब आपको एक साल हो जाएगा तो फिर आपको दूसरे साल की शुरुआत में 499 रुपे प्लस GST देना पड़ेगा अब आप सोच रहे होंगे कि trade free youth के अंदर हमें दो दो बार account opening charge देना पड़ रहा है तो आप इसे account opening charge समझ ल बहुत सारी facilities दी जाएंगी जिसके बारे में मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा तो आपको एक important information में आपको बताने वाला हूँ अब जैसे कि अगर आप trade free plan में अपना account open करवाते हैं तो इसके लिए जो आपकी उम्र है वैं 30 से जादा होनी चाहिए और अगर आप trade free youth में 30 से कम होनी चाहिए तो मुझे उमीद है कि आपको account opening charge के बारे में समझ में आ गया होगा अब हम बात करते हैं account maintenance charges के बारे में तो धने application के अंदर account maintenance charge बिलकुल 0 है यहाँ पर आपको एक भी रुपय नहीं देना account maintenance charge के रूप में अब हम बात करते हैं कोटक securities की तो कोट maintenance charge देना पड़ेगा तो अगर आप दोनों plan में से किसी में भी अपना account open करवाते हैं तो वहाँ पर आपको same to same account maintenance charge देना पड़ेगा अब हम समझते हैं कि हमें कितना account maintenance charge देना पड़ेगा अगर आपका DMART account BSDA client के अंडर में आता है तो आपको 50,000 से कम की holding पर एक भी रुपय charge नहीं देना है अगर आपकी holdings 50,000 से लेकर 2,000,000 के बीच में तो आपको 100 रुपय हर साल देना पड़ेगा अगर आपका DMART account non BSDA client के अंडर में आता है तो इस condition में अगर आपकी holdings 1000 से कम है तो आपको 0 रुपय चार्ज देना पड़ेगा अगर आपकी holdings 1000 से जादा है तो आ on BSDA client में आता है तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है आपको cortex securities के customer care को phone लगा के पूछ लेना है कि आपकर जो DMART account है वो किसके अंडर में आता है तो मुझे उमीद है कि आपको account maintenance charge के बारे में सब कुछ अच्छे समझ में आ गया होगा अब हम बात करते हैं brokerage on delivery यानि क अगर आप किसी भी company के share को खरीदने के बाद बेचेंगे तो बेचने पर आपको कितना charge देना पड़ेगा तो अगर आप धने application के अंदर किसी भी company के share को बेचते हैं तो यहाँ पर आपको 0 रुपे ब्रोकरेज देना पड़ेगा यानि कि धने application के अंदर बिलकुल 0 charge है किस किसी भी company के share को बेचने पर अब हम बात करता है KOTAK Securities की तो इसके अंदर दो प्लैन हैं अगर आप trade free plan के अंदर किसी भी company के share को बेचते हैं तो आपको 0.25% चार्च देना पड़ेगा अब जैसे कि आप किसी भी company के share को बेच रहे हैं उसकी value अगर एक लाग रुपे है तो ए एक भी रुपए चार्च नहीं देना है तो मुझे उमीद है कि आपको brokerage on delivery दोनों ये application के अंदर समझ में आ गया होगा कि हमें कितना क्या चार्च देना है अब हम बात करते हैं brokerage on intraday यानि कि अगर आप intraday trading करते हैं दोनों ये application के अंदर तो आपको कितना चार्च देना प पड़ेंगे अब हम बात करते हैं कोटक securities के बारे में अगर आप कोटक securities के अंदर intraday trading करते हैं तो इस condition में आपको 0 रुपए चार्च देना पड़ेगा जैसे कि मैंने आपको बताया था कि कोटक securities में आपको 2 option दिये जाते हैं account open करवाने के लिए तो अगर आप दोनों में अगर आप अपना account open करवाएंगे तो आपको दोनों ही condition में intraday trading करने पर 1 रुपए चार्च नहीं देना है अब हम बात करते हैं mutual fund charges के बारे में अगर आप दोनों ही application के अंदर mutual fund में investment करेंगे तो आपको कितना क्या charge देना पड़ेगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अ mutual fund में investment करते हैं तो आपको एक भी रुपए चार्च नहीं देना है जैसा कि मैंने आपको बताया था कोटक securities के अंदर दो प्लैन दिये जाते हैं जिससे कि आप अपना account open करवा सकते हैं अगर दोनों ही plan में से अगर आप किसी में भी अपना account open करवाएं तो दोनों ही condition में आ बीचते हैं तो बेचने पर हमें टीपी चार्ज़स देना पड़ता है अगर हम किसी भी company के शेर को एक दिन में एक बार दो बार या फिर दस बार बेचेंगे तो हमें एक दिन में डीपी चार्जना रख़एंगे तो अगले दिन हमें अलग Divine द में अलग से पिचार्जन और KOTAK Securities के अंदर जो DP Charge है वो 27 रुपे प्लस GST है और KOTAK Securities के अंदर आपको दो प्लैन दिये जाते हैं अकाउंट उपन करवाने के लिए अगर आप दोनों ही प्लैन में से किसी में भी अपना अकाउंट उपन करवाते हैं तो दोनों प्लैन में ही आपको DP Charges 27 रुपे प्लस GST देने पड़ेंगे तो चलिए अब हम बात करते हैं Option Trading Charges के बारे में तो अगर आप धने अप्लिकेशन के अंदर Option Trading करते हैं तो आपको 20 रुपे पर ओर्डर देना पड़ेगा अब हम बात करते हैं कोटक Securities के बारे में अगर आप कोटक Securities के अंदर Trade Free Plan के अंदर अपना अकाउंट उपन करवाते हैं तो आपको 20 रुपे पर ओर्डर देना पड़ेगा Option Trading करने पर अगर आप अपना अकाउंट Trade Free Youth के अंदर उपन करवाते हैं तो आपको 0 रुपे चार्ज देना पड़ेगा Option Trading करने पर यानि कि यहाँ पर Option Trading करना बिल्कुल Free है अब मैं आपको शुरुवात में बता रहा था कि अगर आप Trade Free Youth Plan में अपना अकाउंट उपन करवाते हैं यानि कि इसमें अपना अकाउंट उपन करवाते हैं आपको स्टार्टिंग में अकाउंट उपनिंग चार्जिस के रूप में कुछ ज़्यादा चार्जिस देने पड़ रहे थे तो वो इसलिए देने पड़ रहे थे क्योंकि यहाँ पर Option Trading और Interred Trading करना बिल्कुल Free है पर आपको कोई भी चार्ज नहीं देना पड़ रहा है इसलिए इस प्लैन में आपसे स्टार्टिंग में थोड़े जादा पैसे लिए जा रहे हैं तो मुझे उमीद है कि आपको Option Trading के बारे में भी समझ में आ गया होगा कि दोनों एप्लिकेशन में कितना क्या चार्ज लगता है अब हम बात करते हैं Auto Score of Charges के बारे में तो सबसे पहले में आपको बता देता हूं कि Auto Score of Charges क्या होते हैं जब भी हम Interred Trading करते हैं तो उसमें क्या होता है कि हमें किसी भी कंपनी के शेयर को एक ही दिन में खरीद कर उसी दिन बेचना पड़ता है अगर हम किसी वज़े से Market Close होने से पहले पहले हमारे खरीदे हुए शेयर को नहीं बेचते हैं या फिर बेचना भूल जाते हैं तो उस Condition में जो हमारा Trading Account है वो Automatic हमारे शेयर को Sell कर देता है अगर हमारे Trading Account हमारे शेयर को Sell करेगा तो इसके वेच चार्ज लेगा उनी चार्ज को Auto Score of Charge बोला जाता है तो मुझे उमीद है कि आपको Auto Score of Charge समझ में आ गया होगा धने एप्लिकेशन के अंदर Auto Score of Charges हैं वो हैं 20 रुपे प्लस GST अगर Kotak Securities की बात करें तो इसके अंदर जो Auto Score of Charges हैं वो हैं 50 रुपे प्लस GST अगर Kotak Securities के अंदर आपको दो प्लैन दिये जाते हैं जिसकी मदद से आप इसमें अपना अकाउंट उपन करवा सकते हैं दोनों प्लैन के अंदर ही आपको Auto Score of Charges देने पड़ेंगे और दोनों प्लैन के अंदर बिल्कुल सेम टी सेम Auto Score of Charges हैं 50 रुपे प्लस GST तो चलिए अब मैं अंत में यही कहना चाहूंगा कि अगर आप बहुत अधिक मातरा में ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो ट्रेडिंग करने के लिए आप KOTAK Securities का इस्तमाल कर सकते हैं मतलब कि KOTAK Securities के अंदर अगर आप अकाउंट खोलना चाहते हैं तो आप तब ही खुलवाईएगा अगर आप ज्यादा मातरा में Option Trading है फिर इंट्रेडिंग करना चाहते हैं कि KOTAK Securities के अंदर आपसे ना के वराबर चार्ज लिया जाएगा कोई से भी ट्रेडिंग करने पर अगर आप भूत अदिक मातरा में किसी भी कंपनी के शेयर को खरीदना चाहते हैं और बेचना चाहते हैं तो उस कंडिशन में आप धने अप्लिकेशन का इस्तमाल कर सकते हैं क्योंकि अगर आप किसी भी कंपनी के शेयर को खरीदेंगे बेचेंगे लॉंग टर्म के लिए तो इसमें धने अप्लिकेशन में अकाउंट उपन करवाने में ज़ादा फायदा है तो मुझे उमीद है कि आपको दोने अप्लिकेशन के चार्जिस के बारे में समझ में आ गया होगा और यह भी समझ में आ गया होगा कि किस कंडिशन में हमें किस अप्लिकेशन में अकाउंट खुलवाना चाहिए तो मुझे उम्हीर है कि जो भी चीज में आपको समझाए वो आपको अच्छे समझ में आई होगी अगर आप Best Demart Account या फिर Best Trading App के बारे में और अधिक जानकारी प्राप्त करना चाते हैं तो आपको स्क्रीन पर कुछ वीडियो नजर आ रही होगी आप उन वीडियो को देखकर Best Trading App या फिर Best Demart Account के बारे में और अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं तो अगर इस वीडियो में आपको कोई बीची समझ में नहीं आई हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं मैं आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूँगा तो इस वीडियो को हम यही पर समाप्त करते हैं धन्यवाद